WhatsApp course के इस वीडियो में आज हम जानेंगे WhatsApp Channel Ke Kya यूज होते हैं, मतलब कि आप WhatsApp Channel का किस तरीके से अलग-अलग चीजों के लिए यूज कर सकते हैं, क्या इसके बेनिफिट्स हैं, डिटेल्ड में समझाएंगे, ताकि जब आप ये WhatsApp का कोर्स सीख रहे हैं जिसमें ऑटोमेशन, चैनल और बहुत सारी चीजें आप सीख रहे हो, तो हर चीज आपको अच्छे से क्लियर हो, आपके बेसिक्स क्लियर हो, साथ के साथ प्रैक्टिकल नॉलेज हो, ताकि आप कंप्लीट WhatsApp marketing सीख पाएं, ऑटोमेशन सीख पाएं, एपीआई इंटीग्रेशन सीख पाएं। तो इसलिए प्लीज चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए, बेल आइकन दबा दीजिए ताकि एक भी इंपॉर्टेंट वीडियो कोर्स मिस ना हो। एक इंपॉर्टेंट अपडेट दोस्तों, अगर आप live practical hybrid advance digital marketing course with artificial intelligence and prompt engineering सीखना चाहते हैं तो आप हमारे दिए हुए नंबरों पे WhatsApp या Call कर सकते हैं। साथ के साथ आप अपने बिजनेस को अगर डिजिटल लेकर जाना चाहते हैं, उसके लिए आप हमारी प्रोफेशनल Digital Marketing Services लेना चाहते हैं तो उसके लिए भी आप हमारे दिए हुए नंबरों पे Call कर सकते हैं, WhatsApp कर सकते हैं। डिस्क्रिप्शन में भी मैं इंक्वायरी फॉर्म और नंबर्स दे दूंगा, आप ये कंटेंट, ये वीडियो देखने के बाद हमसे कांटेक्ट कर सकते हैं।
गाइस, जैसा कि हम पिछले कुछ वीडियोस के अंदर WhatsApp Channel की बात करते हुए आ रहे हैं, हमने WhatsApp Channel के बेनिफिट्स वगैरह के बारे में जाना, हमने WhatsApp Channel को कैसे क्रिएट करना है वो भी सीख लिया। अब इस पर्टिकुलर वीडियो में मैं कुछ यूजेज आपको बताने जाऊंगा कि क्या-क्या यूजेज हो सकते हैं हमारे WhatsApp Channel के, राइट। इसके अलावा भी आप कई तरीके से यूज़ कर सकते हैं, it is totally up to you that किस तरीके से जो है आप अपने WhatsApp Channel को यूज़ करना चाहते हैं, ठीक है। और ये डिपेंड करता है कि आप, अ, का प्रोफाइल क्या है, आपका बैक, बैक प्रोफाइल क्या है, लाइक आप क्रिएटर हैं, आप कोई सेलिब्रिटी हैं, आप बिल्कुल ही कोई अननोन पर्सन है, आप कोई ऑर्गेनाइजेशन है, आप कोई इंडिविजुअल है। तो ये डिपेंड करता है आपके बैकग्राउंड के ऊपर कि आप किस तरीके से जो है WhatsApp Channel को यूज़ कर सकते हैं या फिर WhatsApp Channel फीचर को यूज़ कर सकते हैं, ठीक है। यहाँ पे मैंने, अ, जो यूनिवर्सल यूसेज है जो कोई भी यूज़ कर सकता है या फिर डिफरेंट डिफरेंट बैकग्राउंड के यूजर्स डिफरेंट डिफरेंट तरीके से यूज़ कर सकते हैं, वो यहाँ पे मैंने मेंशन किए हैं, ठीक है। तो चलिए स्टार्ट करते हैं एक एक करके। सबसे पहला यहाँ पे जो मेंशन किया है वो है शेयरिंग न्यूज़ एंड अपडेट्स। तो अगर आप कोई ऑर्गेनाइजेशन है, लाइक कोई मीडिया आउटलेट, गवर्नमेंट एजेंसी या फिर कोई एजुकेशनल इंस्टीट्यूट, ठीक है, तो आप जो है WhatsApp चैनल्स के थ्रू अपने न्यूज़ेस जो भी, अ, सेक-, जिस भी सेक्टर में आप बिलोंग करते हैं उस सेक्टर से रिले-, रिलेटेड न्यूज़ एंड अपडेट्स जो है शेयर कर सकते हैं थ्रू WhatsApp Channel, राइट। तो काफ़ी अच्छा एक mode of, uh, news and update sharing platform आपको मिल गया है, ठीक है। तो इसके अलावा प्रमोटिंग प्रोडक्ट्स एंड सर्विसेज। अब यहाँ पे मैं, अ, एक और प्रोडक्ट को या फिर एक और बिजनेस को मेंशन करना चाहूँगा जो कि अफिलिएट मार्केटिंग, राइट। तो अफिलिएट मार्केटिंग के अंदर भी हम प्रमो जो प्रोडक्ट है या फिर जो सर्विसेज है वो प्रमोट करते हैं। तो आप whether it is your product, अगर कोई आपका प्रोडक्ट है आप उन्हें भी प्रमोट कर सकते हैं, आपका कोई सर्विस है, आप बिजनेस है और आपकी, आप कोई सर्विसेज प्रोवाइड कराते हैं, आप उन्हें भी प्रमोट कर सकते हैं। तो बेसिकली आप प्रोडक्ट और सर्विसेज जो है उन्हें प्रमोट करने के लिए भी WhatsApp चैनल्स का यूज़ कर सकते हैं। जैसा कि हम टेलीग्राम चैनल्स के अंदर देखते हैं, कई लोग जो है वहाँ पे तो खैर अपना प्रोडक्ट और अपनी सर्विसेज बहुत कम ही लोग जो है प्रमोट करते हैं, वहाँ पे अफिलिएट मार्केटिंग बहुत बड़े लेवल पे की जाती है, राइट। अमेजॉन अफिलिएट हो गया, इसके अलावा दूसरे ई कॉम वेबसाइट्स के अफिलिएट वहाँ पे बहुत बड़े लेवल पे किया जाता है, जहाँ पे वो प्रोडक्ट्स को बहुत ज़्यादा प्रमोट करते हैं, ठीक है, टेलीग्राम के अंदर। तो ऐसा ही आप WhatsApp के अंदर भी क्रिएट कर सकते हैं एंड आपको लिमिट तो पता ही है कि 256 मिलियन यूजर्स तक आप जो है यूज़ ऐड कर सकते हैं, फॉलोअर्स जो है वो ऐड कर सकते हैं एक WhatsApp Channel के अंदर। तो काफ़ी बड़ा नंबर है एंड अगर आपका ऐसा कोई चैनल बन जाता है, आप उसे ग्रो कर पाते हैं, तो काफ़ी अच्छी खासी जो है अर्निंग की जा सकती है। इसके अलावा बिल्डिंग कम्युनिटीज़, अब आप एक लेट्स से आप कोई यूट्यूबर है या फिर आप कोई इंडिविजुअल कंटेंट क्रिएटर है या फिर आप कोई सेलिब्रिटी है, तो आप जो है कम्युनिटी भी बिल्ड कर सकते हैं, ठीक है। आपकी ऑलरेडी वैसे भी कम्युनिटी कहीं ना कहीं बिल्ड हो रखी होगी दूसरे प्लेटफॉर्म्स पर, तो उस ट्रैफिक को आप यहाँ पे भी ला सकते हैं। अदरवाइज आप कोई अननोन पर्सन है बट स्टिल आप जो है एक कम्युनिटी बिल्ड करना चाहते हैं तो WhatsApp Channel के थ्रू उसे कर सकते हैं, बट स्टिल आपको दूसरे सोशल मीडियाज़ को यूज़ करना पड़ेगा अपने जो है लोगों तक पहुँचने के लिए, राइट। तो कम्युनिटी बिल्डिंग का के लिए भी एक अच्छा ऑप्शन है। यहाँ पे मैंने मेंशन किया कि individuals and organizations can create channel around specific interest, hobbies and communities to connect with people who share similar passion, right. तो किसी भी इंटरेस्ट या फिर कोई हॉबी कम्युनिटी से रिलेटेड जो है आप एक चैनल बना सकते हैं WhatsApp Channel, सो दैट कि लोग उसमें इंटरेस्ट शो करें एंड बेसिकली जो सिमिलर इंटरेस्ट वाले या सिमिलर पैशन वाले जो लोग हैं उसी वही लोग इंटरेस्ट शो करेंगे एंड जो है आपकी कम्युनिटी या फिर आपका WhatsApp Channel ज्वाइन करेंगे, राइट। तो इस तरीके से भी यूज़ किया जा सकता है। देन प्रोवाइडिंग कस्टमर सपोर्ट, आप कस्टमर सपोर्ट प्रोवाइड करने के लिए भी व्हाट्सएप चैनल्स को यूज़ कर सकते हैं। इससे आपका जो बिजनेस है वो और अच्छा होगा, कस्टमर सपोर्ट अच्छा होगा तो ऑब्वियसली आपके जो कस्टमर एक्सपीरियंस होंगे वो अच्छे होंगे एंड आपका इवेंचुअली जो है बिजनेस ग्रो होगा, राइट। तो कस्टमर सपोर्ट प्रोवाइड कराने के लिए भी एक अच्छा ऑप्शन है। हालांकि जैसा कि आपको पता है इसमें वन वे कम्युनिकेशन होता है, जो एडमिन से सिर्फ वो अपने जो यूज़र्स को यहाँ पे मैसेज कर पाएंगे, ठीक है, जो अपने यूज़र्स जो चैनल के अंदर है मैसेज मैसेजेस डाल पाएंगे। तो उसी तरीके से आप जो है कस्टमर सपोर्ट यहाँ पे प्रोवाइड कर सकते हैं। बेसिकली यहाँ पे कोई कस्टमाइज सपोर्ट नहीं प्रोवाइड करा पाएंगे आप, जो मासेस के लिए है, पूरे ऑडियंस के लिए जो काइंड ऑफ सपोर्ट है वो आप प्रोवाइड करा सकते हैं यहाँ पे, ठीक है। कोई पर्सनलाइज यहाँ पे कस्टमर सपोर्ट प्रोवाइड कराना थोड़ा सा मुश्किल हो जाता है। नाउ शेयरिंग एजुकेशनल कंटेंट, अगर आप कोई एजुकेटर है, अगर आप कोई इंस्टीट्यूट है, तो आपके लिए बहुत अच्छा प्लेटफॉर्म है जो WhatsApp Channel है, क्योंकि आप एक सिंपल WhatsApp Channel बनाएंगे, आपके सारे यूज़र्स उसमें आ जाएंगे, आपके एग्जिस्टिंग स्टूडेंट्स हैं, एग्जिस्टिंग फॉलोअर्स है, इसके अलावा न्यू फॉलोअर्स भी ज्वाइन कर सकते हैं आराम से, क्योंकि आप उसमें वैल्यूएबल कंटेंट, एजुकेशनल कंटेंट जो है शेयर कर रहे होंगे, राइट। तो एजुकेशनल कंटेंट शेयर करने के लिए भी एक अच्छा ऑप्शन है। उसके अलावा सेंडिंग इवेंट नोटिफिकेशंस, आप एक WhatsApp ग्रुप बना के, not WhatsApp group, WhatsApp channel बना के उसमें इवेंट के नोटिफिकेशंस भी भेज सकते हैं जिन्होंने उसके लिए रजिस्टर्ड किया है, राइट। तो अलग अलग यूजेज है, जैसा कि मैंने कहा है आपको, यहाँ पे कई यूजेज मैंने मेंशन किए हैं, बट इसके अलावा इट डिपेंड्स ऑन यू कि आप किस तरीके से एक WhatsApp Channel को यूज़ करना चाहते हैं, ठीक है। और अगर कोई मोटी मोटी दो तीन यूजेज बताया जाए तो वो तो यही है कि आप अपने एग्जिस्टिंग फॉलोअर्स, जैसे कि लेट से आप कोई सेलिब्रिटी है, आप कोई नोन पीपल है, रिनोन्ड पीपल है, या फिर आप कोई कंटेंट क्रिएटर है जिसका ऑलरेडी किसी प्लेटफॉर्म पे ट्रैफिक है, तो वो उस ट्रैफिक को डाइवर्ट कर सकता है अपने WhatsApp के ऊपर, सो that कि वो अपने फॉलोअर्स से, एग्जिस्टिंग फॉलोअर्स से थोड़ा सा एंगेज कर पाए एंड अपने लाइव अपडेट्स दे पाए। उस चीज़ को भी मैंने यहाँ पे मेंशन किया है, ठीक है। लेकिन उसके अलावा भी कई यूजेज होते हैं। लेट्स से कि we are those individual users, जो हम इंडिविजुअल यूजर्स हैं जिनके पास कोई एग्जिस्टिंग प्लेटफॉर्म नहीं है, एग्जिस्टिंग कोई बैकग्राउंड नहीं है, हम कोई कंटेंट क्रिएटर नहीं है जिसके पास मिलियंस या फिर लाख्स के अंदर फॉलोअर्स है जिसे हम ला सके अपने WhatsApp Channel तक, तो हम कैसे इस फीचर को यूज़ कर सकते हैं, ठीक है। तो वो चीज़ यहाँ पे मेंशन की गई है डिफरेंट डिफरेंट यूजेज के थ्रू, ठीक है। अब यहाँ पे शेयरिंग एक्सक्लूसिव कंटेंट, आप एक ऐसा WhatsApp Channel बना सकते हैं जहाँ पे आप एक्सक्लूसिव कंटेंट जो है शेयर कर सकते हैं। अब exclusive content is not like कि आप एक्सप्लिसिट कंटेंट ही आप शेयर करेंगे, उसके अलावा भी एक्सक्लूसिव कंटेंट के अंदर बहुत सारी चीज़ें आ जाती है, right. Exclusive like exclusive knowledge हो सकती है किसी पर्टिकुलर निश से रिलेटेड, किसी पर्टिकुलर कैटेगरी से रिलेटेड। इसके अलावा कोई एक्सक्लूसिव इंफॉर्मेशन हो सकती है किसी पर्टिकुलर कैटेगरी या फिर निश से रिलेटेड, राइट। तो ये डिपेंड करता है कि आप किस टाइप का कंटेंट जो है प्रोवाइड कराना चाहते हैं। नेक्स्ट इसके बाद है प्रोवाइडिंग रियल टाइम अपडेट्स। आप जो है, जैसे यहाँ मैंने मेंशन किया कि organisations can use WhatsApp channel to provide real time updates during emergencies, natural disasters and breaking news events, right. तो कई ऑर्गेनाइजेशंस जो इन चीज़ों को बेसिकली लोगों तक अवेयरनेस फैलाती है, अब लाइक इमरजेंसी से रिलेटेड, नेचुरल डिजास्टर से रिलेटेड, ब्रेकिंग न्यूज़ वगैरह, तो उस टाइप के ऑर्गेनाइजेशंस जो है रियल टाइम अपडेट प्रोवाइड करने के लिए भी WhatsApp चैनल्स का यूज़ कर सकते हैं। देख रहे हैं ये काफ़ी अच्छा फीचर है वैसे कि कोई भी लेट्स से कोई गवर्नमेंट ऑर्गेनाइजेशन है या फिर कोई प्राइवेट एजेंसी भी है, कोई प्राइवेट ऑर्गेनाइजेशन भी है, न्यूज़ का चैनल्स हो गए, वो भी अपने जो है इस तरीके के चैनल्स, WhatsApp चैनल्स बना सकते हैं एंड वहाँ पे वो जो ब्रेकिंग न्यूज़ वगैरह या फिर दूसरी जो इमरजेंसी से रिलेटेड न्यूज़ है वो वहाँ पे रियल टाइम प्रोवाइड करा सकते हैं। तो काफ़ी अच्छा यूज़ है।
और जैसा कि मैं आपसे बता रहा था कि जिनके एग्जिस्टिंग फॉलोअर्स हैं जो ऑलरेडी सोशल मीडिया पर कंटेंट क्रिएट करते हैं दूसरे प्लेटफॉर्म्स पर, जिन या फिर कोई सुपरस्टार या फिर कोई सेलिब्रिटी या रिनोन्ड पीपल, तो उनके जिनके फॉलोअर्स ऑलरेडी है वो अपने एग्जिस्टिंग फॉलोअर्स से एंगेज करने के लिए भी व्हाट्सएप चैनल्स का यूज़ कर सकते हैं। जैसे कि यहाँ पे मैंने मेंशन किया है, engaging with followers, channels admin can channels admins can use polls, stickers and reactions to engage with followers, gather feedback and build a more interactive experience. तो ये थे सारे हमारे यूजेस। इसके अलावा भी कई हो सकते हैं, मैंने जस्ट आपको एक होराइजन प्रोवाइड किया, एक आइडिया दिया है कि क्या-क्या तरीके से जो है व्हाट्सएप चैनल्स को यूज़ किया जा सकता है। इसके अलावा it it totally depends on you कि आप किस तरीके से अपने WhatsApp Channel को यूज़ करना चाहते हैं। अब तो बहुत ज़्यादा ईजी हो गया WhatsApp Channel बनाना, राइट? जैसा कि मैंने आपको पिछले वीडियो में दिखाया, उससे पहले थोड़ा सा मुश्किल था, आपको अपना WhatsApp बिजनेस के थ्रू ही जो है आप बना सकते थे, वो भी आपको WhatsApp बिजनेस वेरीफाइड होना चाहिए था, तभी जाके आप जो है बना पाते। बट अब आप, आप नॉर्मल जो WhatsApp है उसके थ्रू भी बना सकते हैं, राइट? तो चलिए, आई होप आपको ये वीडियो वैल्यूएबल लगी होगी। इस वीडियो को यहीं पे करता हूँ एंड, मिलेंगे नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए बाय बाय।
उम्मीद करता हूं आपको ये वीडियो बेहद पसंद आया होगा। अगर पसंद आया तो कमेंट सेक्शन में जरूर बताइएगा। दोस्तों, अगर आप अपने बिजनेस के लिए प्रोफेशनल Digital Marketing Services चाहते हैं या आप चाहते हैं live practical advance digital marketing course with artificial intelligence direct live सीखना, तो आप हमारी वेबसाइट marketingfundas.com पर जा सकते हैं या हमारे दिए हुए नंबरों पे Call या WhatsApp कर सकते हैं। दोस्तों, डिस्क्रिप्शन में मैं महाबंडल कोर्स का लिंक दे रहा हूं जिसके अंदर 60 से भी ज्यादा हाई पेइंग स्किल्स हैं विद सर्टिफिकेशन, उसको भी आप एक्सप्लोर कर सकते हैं और जो भी स्किल आपको सीखनी है सीख सकते हैं। तो दोस्तों, thank you for watching marketing fundas.